ये है दोस्तों बारहमासी आम, जिसका स्वाद आप सर्दियों के मौसम में भी चख सकते हो। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों हमारे, ये है कटहल का प्लांट, जिसको आप सर्द गमले में लगा सकते हो। ये है दोस्तों हमारा आम का प्लांट बारहमासी, बड़े साइज़ का। और ये है दोस्तों हमारा चीकू, इसमें भी फल लगे हुए हैं, इसे भी आप गमले में। और ये है दोस्तों लाल चंदन, जिसको लगाकर आप लाखों की कमाई कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ग्राफ्टिंग प्लांट के ऊपर। दरअसल दोस्तों कलकत्ता से नए प्लांट आए हैं, उसमें कुछ ग्राफ्टिंग प्लांट है और कुछ यूनिक प्लांट है जिसके बारे में बात करने वाले हैं। जितने भी आप प्लांट देख रहे हो दोस्तों, इसमें खास है आम का प्लांट। आम के वो प्लांट है जिसमें आप 12 महीने में दो बार फल पा सकते हो, सर्दी में भी गर्मी में भी। ऐसे प्लांट को दोस्तों कहते हैं बारहमासी प्लांट। तो सबसे पहले हम आम के बारे में बात करते हैं। ये जो आप देख रहे हो दोस्तों, ये बारहमासी आम के प्लांट है, इसमें साल में दो बार फल ले सकते हो, इस सर्दी के मौसम में एक गर्मी के मौसम। इन दोनों दोस्तों बारहमासी प्लांट में दो वैरायटी आपको मिल जाएगी, एक अमरपाली एक बारहमासी। चलिए मैं आपको दिखा दे दिखा देता हूँ दोस्तों। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, सर्दियों टाइम में ऑलरेडी आम इस पर लगे हुए हैं। और ये है दोस्तों दशहरी आम। ध्यान रखें दोस्तों, बड़े कट्टे का प्लांट है और इसे आप गमले में भी लगा सकते हो, अपने टेरेस पे रख सकते हो, बालकोनी जहाँ परमानेंट धूप आती है ऐसी जगह रख के गमले में फल पा सकते हो। ये छोटे साइज़ का है दोस्तों, इसमें भी फल अभी लगा नहीं है, लेकिन छोटे कट्टे का साइज़ है। ये आपको 250 का मिलेगा, बड़े साइज़ का जो है 350 का मिलने वाला है। जैसे मैंने बताया दोस्तों, ग्राफ्टिंग वाले प्लांट आप देख सकते हो दोस्तों, सबसे ग्राफ्टिंग की गई है। तो इसे आप बड़े गमले में ज़रूर लगाइए दोस्तों। लगाने के बाद ऐसी जगह रखना है जहाँ परमानेंट धूप आती हो, छत पे टेरेस पे आप रख के ढेरों फल पा सकते हो। अगर ज़मीन में लगा देते हो तो इसकी संख्या चार गुना तेज़ी से बढ़ती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्लांट की हम बात करते हैं कि नेक्स्ट प्लांट हमारा कौन सा है। नेक्स्ट प्लांट दोस्तों हमारा सबसे महंगा प्लांट होने वाला है, ये है दोस्तों चंदन। चंदन में दो वैरायटी आती है, एक सफ़ेद चंदन एक लाल चंदन। आपने ज़रूर पता करा होगा दोस्तों, मार्केट में छोटा से छोटा टुकड़ा हज़ारों की कीमत में मिलता है। अगर ये अगर आपने अपने आसपास पार्क में या खेत में कहीं लगा दिया तो यकीन मानिए दोस्तों, लाखों का एक पेड़ भी सेल होता है। इसकी जो लकड़ी है काफ़ी महंगी सेल होती है, इसलिए आपके पास अगर ज़मीन है तो इसे ज़रूर लगाइए और लाखों की खेती कर सकते हो। ऑलरेडी हरियाणा में गया था, उन्होंने काफ़ी किसानों ने इसे लगा रखा। पहले ये इलीगल हुआ करता, लेकिन गवर्नमेंट ने आप गवर्नमेंट ने परमिशन दे रखी है, कोई भी कहीं भी किसी भी स्थान पर लगा सकता है। तो प्राइस की बात करें तो मात्र आपको थ्री फिफ्टी से लेकर सिक्स हंड्रेड के बीच में ये दोस्तों मिल जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्लांट की बात करते हैं। नेक्स्ट प्लांट हमारा जैक फ्रूट, जिसे हिंदी में हम कटहल के नाम से जानते हैं दोस्तों। इसमें दो वैरायटी आती है, एक वैरायटी ग्राफ्टिंग वाली है, एक विदाउट ग्राफ्टिंग वाली है। जो आप बड़े हाइट का देख रहे हो, ये विदाउट ग्राफ्टिंग वाला है, इसमें छोटे साइज़ का भी है, वो ग्राफ्टिंग वाला है। ग्राफ्टिंग वाले में फ़ायदा क्या है, उसमें छोटे साइज़ में भी फल लगने स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन उसके जो फल का साइज़ है और उसका जो वज़न है वो कम होता है दोस्तों, दो तीन किलो या चार किलो तक इससे ज़्यादा नहीं बढ़ता। जो बड़े वाले साइज़ हो, जब प्लांट बड़ा हो जाता है तभी फल लगते हैं। प्राइस की बात करूँ तो छोटे वाला जो मिलेगा ग्राफ्टिंग वाला टू फिफ्टी के आसपास और बड़े वाला मिलेगा आपको फोर फिफ्टी के आसपास मिलेगा दोस्तों नर्सरी पर। और इसे भी आप गमले में ला सकते हो ग्राफ्टिंग वाला और ईजिली आपको आसानी से दोस्तों लग जाता है। गमले में भी आप लगा सकते हो, जैसे मैंने बताया ग्राफ्टिंग वाला, अगर खेत है या पार्क में लगाना चाहो तो आसानी से लग जाता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्लांट की बात करते हैं। नेक्स्ट प्लांट है हमारा चीकू और ये भी ग्राफ्टिंग वाले प्लांट है हमारा, जिसे आप गमले में लगाकर ढेरों फल पा सकते हो। और इसमें तीन वैरायटी मिल जाएंगी। शुरुआत होती है दोस्तों टू फिफ्टी से लेकर आपको नौ सौ रुपये तक मिल जाएगा, नाइन हंड्रेड तक। और इसमें गमले में भी है, विदाउट उसमें पॉली बैग में भी है। मैं दिखा देता हूँ दोस्तों, फल सभी में लगे हुए हैं ऑलरेडी, आप देख सकते हो। फल ये है और भी इसमें नज़र डालोगे तो उधर भी लगे हैं, इधर भी है, सभी में फल आपको ऑलरेडी नज़र आएंगे। प्राइस की बात करूं तो दोस्तों आपको जैसे मैंने बताया दो सौ रुपये से लेकर नौ सौ रुपये तक है। ये वाला जो आप देख रहे हो ये आपको मिलेगा छः सौ रुपये का, क्योंकि ये थोड़ा यूनिक है दोस्तों और इसमें फल की संख्या जो ज़्यादा आती है, इस बात को आपको ध्यान रखना है दोस्तों। और अधिकांश लोग बाग कहते हैं कि हमारे फल के आइटम में फल नहीं लग रहे, चीकू खासकर, तो उसमें क्या है दोस्तों, गोबर खाद आपको या बर्मी कंपोस्ट ज़्यादा देनी होती है। साल में कम से कम दस किलो खाद देनी देनी होती है। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों हमारा देसी आम। इसकी हाइट तकरीबन पाँच फुट से आपको छः फुट साढ़े छः फुट तक मिल जाएगा। आप देख सकते हो दोस्तों मेरे हाइट से ऊपर जा रहे हैं सभी प्लांट। और ये देसी आम जैसे मैं कह रहा हूँ ये दशहरी आम है दोस्तों, और इसे आप खेत में पार्क में लगा सकते हो। और इसके प्राइस की बात करूँ तो ये आप फाइव फिफ्टी में आराम से आपको नर्सरी से मिल जाएगा। अक्सर लोग दोस्तों ये कंप्लेंट करते हैं कि हमारे आम का प्लांट लिया है और आम उसमें नहीं लग रहे, तो ध्यान रखें दोस्तों जितने साल का प्लांट होता है उससे आपको चार गुना गोबर खाद या बर्मी कंपोस्ट ज़रूर देनी है। इसके अलावा दोस्तों एक बात और बताऊं, आम का प्लांट को पानी ज़्यादा चाहिए होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिए।